Welcome to daily fact और आज हम बात करेंगे about the battles of Panipat most important for prelims यहाँ से जो है वो प्रीलिम्स में जो है वो क्वेश्चन आने के चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो डिस्कस करते हैं about the battles of Panipat. जो फ़र्स्ट बैटल है वो वो हो रखी है 1526 में बिटवीन बाबर एंड इब्राहिम लोदी। यहाँ पर हम इब्राहिम लोदी की अगर अब बात करें सबसे पहले तो इब्राहिम लोदी जो था वो अफगान डायनेस्टी से बिलोंग कर रहा था, फ़र्स्ट अफगान डायनेस्टी, ये याद रखना। और ये बैटल जो है वो 21 अप्रैल 1526 में हो रखी है। और बाबर जो है वो सेंट्रल इंडिया से जो है वो इन्वाइट करते हैं। बाबर जो है वो उसको इनवाइट करते हैं Daulat Khan, governor of Punjab and Rana Sanga of Mewar. ये दोनों इनवाइट करते हैं अगेंस्ट इब्राहिम लोदी, जिसका जो रिजल्ट है वो बाबर की विक्ट्री है। यहाँ से जो है वो मुगल अंपायर जो है की जो है फाउंडेशन स्टोन जो है वो बाबर जो है वो यहाँ पर इंडिया में रखते हैं। प्लस साथ में जो है वो तिमरूड डायनेस्टी जो है वो एस्टेब्लिश करते हैं, ये याद रखना। तो ये थी हमारी फर्स्ट बैटल ऑफ panipat. अब सेकंड बैटल पे चलते हैं। जो सेकंड बैटल है ये फिफ्थ नवंबर 1556 में हो रखी है बिटवीन अकबर एंड हेमू हेमचंद्र, और इसको विक्रमादित्य का टाइटल भी दिया गया है, हे या इसको हेमचंद्र कहा गया है और विक्रमादित्य। ये last Hindu emperor of India, ये याद रखना। हेमचंद्र जो है वो last Hindu emperor of India है। और इसका जो रिजल्ट है वो अकबर विक्ट्री है। अकबर की जो फोर्सेज है उसको लीड किया था बैरम खान ने, इंपॉर्टेंट है याद रखना। और ये जो बैटल है after the death of the Humayun, Humayun की डेथ के बाद ये बैटल जो है वो हुई है between Akbar and Hemu. Third battle पर, थर्ड बैटल जो है 1761 में, फोर्टीन जनवरी 1761, इंपॉर्टेंट है, बिटवीन मराठास एंड अहमद शाह दुरानी या अहमद शाह अब्दाली भी इसको कहते हैं। इसका जो रिजल्ट है वो है अब्दाली की विक्ट्री। यहाँ पर जो है इस बैटल ने जो है वो मराठास की जो ग्लोरी थी, जो मराठास एक्सपैंड कर रहे थे, उसको कहीं ना कहीं जो है वो स्टॉप किया, रोका उसको। और कहीं ना फाइनली यहाँ से क्या होता है, मराठास का जो है वो थोड़ा सा डीके जो है होना शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि इस बैटल में जो है वो मराठास जो है वो अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट लीडर्स को जो है वो लॉस्ट कर जाते हैं। और यहाँ पर जो है वो अब्दाली की विक्ट्री होती है। और जो मराठास आर्मी थी उसको लीड किया था सदा शिवराव ने, और इसके ऊपर जो है वो panipat मूवी भी बन रखी है, तो ये ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है, जो मेंस में भी यहाँ से क्वेश्चन बन रखा है एक बार, वो है कि वाई panipat, कि panipat पे जो तीन इंपॉर्टेंट लड़ाइयाँ क्यों हुई हैं। तो अगर हम लोकेशन की बात करें तो अगर ऊपर वाली साइड पे हिमालयाज और ये वाली साइड पे हमारा हरियाणा, जिसमें जो है वो अभी प्रेजेंट टाइप में जो है वो panipat है, ठीक है। और ये पूरा का पूरा रीजन प्लेन है, तो ऊपर वाली साइड पे तो नेचुरल डिफेंस प्रोवाइड किया जा रहा है प्लेन एरिया में, और इधर वाली साइड में दिल्ली, यहाँ पर ये हो गया दिल्ली। तो कहीं ना कहीं प्लेन एरिया में जो एक बड़ी आर्मी को रोकना जो है वो ईजी था, और यहाँ पर जो है वो वॉर स्ट्रेटेजीज बनाना भी ईजी था। पंजाब के फर्टाइल प्लेन से जो है वो, अगर हम बात करें पंजाब के फर्टाइल प्लेन्स, तो वहाँ से जो है वो जो जितने भी वार इक्विपमेंट्स या अगर हम बात करें उन्हें ले जाना बहुत ईजी था। प्लस साथ में जो फूड वॉल पंजाब के अगर हम जैसे हम आज कहते हैं तो उससे क्या है कि फूड सप्लाईज भी जो है वो सोल्जर्स को ईजिली जो है वो अवेलेबल हो जाती थी। तो ये कुछ रीज़न है जिसकी वजह से जो है वो अटैक किया। एक और इसमें रीज़न है, यहाँ पर है खाइबर पास, ये ऊपर वाली साइड पे खाइबर पास और दूसरा यहाँ पर है बोलन पास। ये दो पासिस जो है वो इन प्लेन्स में आके मिलते हैं, तो इसलिए भी जो है वो ये रीजन जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो कंसिडर किया जाता है इंपॉर्टेंट इन हिस्ट्री, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है वो थ्री बैटल्स भी हो रखी है। So this is about the video. Please support, share and subscribe Daily Fact. Thank you for today.